हाई फ्रेंड्स वेलकम बेक टो माई चैनल डॉली प्रेंड्स आज की वीडियो में आपका स्वागत है उमीद करती हूँ आप सब बहुत बढ़िया होंगे फ्रेंड्स अकसर बहुत से लोगों को ये शिकायत होती है कि जब हम संस्क्रीन लोशन लगाते हैं तो वो लोशन हमें प्रोटेक्ट नहीं करता हमें उसका असर नहीं होता friends ऐसा नहीं है कोई भी lotion जो sunscreen lotion है या cream है वो कभी भी ऐसा नहीं होता कि आपको protect ना करें क्योंकि वो आप भी protection के लिए ही बना है हाँ हम से कई बारी कुछ गलतियां ऐसी हो जाती हैं जिसके कारण वो lotion जो हमें पूरी तरह से proper काम नहीं करता तो सबसे पहली जो गलती है हम करते क्या हैं हम lotion लगाते हैं या cream लगाते हैं साथ ही हम बाहर को चल बढ़ते हैं ठीक है ऐसा आपने कभी भी नहीं करना जब भी आपने lotion लगाना है उसके 15 मिनट बाद आपने घर से बाहर निकलना है यह नहीं कहने का मतलब यह है कि बाहर जाने से 15 मिनट पहले उस lotion को लगाना है यह गलती तो होगी एक तो अगली गलती जो हम करते हैं हमने एक बार सुबे sunscreen lotion लगा लिया उसके बाद हम बाहर चलेगे सारा दिन हम बाहर धूप में गुमतरे काम करते रहे हमने तो sunscreen lotion लगा रखा है भाई ऐसा नहीं है क्यों क्योंकि हर sunscreen lotion को 3 गंटे के बाद repeat करने की जुरूरत पड़ती है तो मतलब कहने का यह है अगर आप कहीं गए हो जादा लंबे टाइम के लिए पर्स में उस cream को डाल कर जुरूर लिखके जाओ क्योंकि तीन गंटे के बाद आपने उस cream को क्रीम को दुबारा चेरे पर अप्लाई कर लीना है तो इस तरह से वो आपकी स्क्रीम को प्रोटेक्ट करेगा यनी एक बार लगाने से तीन गंटे तक प्रोटेक्ट करता है तो अब आगी थर्ड गलती जो हम करते हैं वो यह है कि हम बिल्कुल हलकी सी यनी कंच्चुसी करते हैं बिल्कुल हलकी सी cream लेते हैं और लगा लेते हैं उसके साथ क्या protection होनी है पूरी तरह से अच्छे से उस cream को लगाएं अच्छी layer के साथ लगाएं तो आपको वो जो cream है पूरी तरह से protect करेंगी तो इस तरह से यह गलतिया अगर आप नहीं करते तो आपको sunscreen lotion बहुत अच्छे से protect करता है तो आपने next आगे जब भी करना है इन tips को follow करने के बाद ठीक है इनको follow करोगे तो आपको हर sunscreen lotion जो है आपके screen को protect करेगा तो यह है मेरी आज की वीडियो तो उमीद है आपको यह वीडियो बहुत helpful होगी अगर आपको पसंद आजे तो प्लीज वीडियो को like करें ज़ादा ज़ादा शेयर करें और चैनल को subscribe भी कर लें तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं आपके साथ next वीडियो में एक नई और अच्छे tips के साथ